VK News, राष्ट्र के नाम।
क्या किए हो?
हम मार डारे बेटा को।
नमस्कार, स्वागत है आपका VK news पे। बाहुबली फिल्म का वो डायलॉग तो आपको याद ही होगा, औरत पर हाथ उठाने वालों की उंगलियां नहीं काटते, काटते हैं तो उसका गला। इस सीन पर तो खूब सीटियां बजी थी, पर धरातल पर यह संभव नहीं, क्योंकि यहाँ कानून है और इसकी परवाह किए बगैर एक पिता ने जो किया उसे देख और सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। इस पिता ने अपनी बेटी की इज्जत पर हाथ डालने वाले शख्स का मर्डर कर दिया और खुद ही दोनों हाथ ऊपर कर थाने जा पहुंचा। ये मामला लखनऊ का है। बकौल प्रवेश यादव, उसने रजनीश की हत्या कर दी। हत्या करने के बाद वो आत्मसमर्पण करने के लिए थाने पहुंचा और गुनाह भी कबूल लिया। आरोपी ने बताया कि रजनीश ने हमारी बेटी से बदतमीजी की थी। वहीं पुलिस ने हत्या में शामिल युवती समेत दो अन्य लोगों को भी गिरफ्तार कर मामले का खुलासा कर दिया है। पुलिस के मुताबिक आरोपी नैना यादव ने मृतक रजनीश यादव को साजिश के तहत फोन करके अपने नए घर में बुलाया। अपने पिता, चाचा और छोटे भाई के साथ मिलकर रजनीश को मौत के घाट उतार दिया। इतना ही नहीं, हत्या के बाद अपने नए मकान के सेफ्टी टैंक में छिपाकर शव को ठिकाने लगा दिया। वहीं पारा पुलिस ने हत्या के आरोपी सुनील यादव, नैना यादव और एक नाबालिग को जीरो पॉइंट के आगे आगरा एक्सप्रेसवे से गिरफ्तार किया। पुलिस ने हत्या आरोपियों की निशानदेही पर हत्या में इस्तेमाल की गई एक अदद हथौड़ी, एक छैनी और एक खून लगा डंडा भी बरामद किया है। वहीं गाजीपुर पुलिस ने थाने में आत्मसमर्पण करने आए आरोपी प्रवेश यादव को पारा पुलिस को सौंप दिया है।
क्या किए हो?
हम मार डारे बेटा को।
किसको मारे हो?
रजनीश।
अच्छा, क्या किया था रजनीश?
रजनीश हमारी बिटिया से बहुत बदतमीजी कर रहा है।
बता दें कि रजनीश की लाश एक सेफ्टी टैंक से मिली। वो सुबह घर से निकला था पर देर रात तक नहीं लौटा। इसके बाद उसके भाई ने थाने में लापता होने की तहरीर दी थी। मृतक के भाई मनीष ने पुलिस को हत्या के पीछे का कारण मृतक रजनीश और प्रवेश यादव की बेटी नैना के बीच प्रेम प्रसंग बताया है। उसी के चलते प्रेमिका, उसके पिता प्रवेश, चाचा सुनील और उसके भाई पर हत्या करने का आरोप लगाया। वहीं अब पुलिस अपने तरीके से मामले की जांच कर रही है। जो भी सच होगा जल्द ही सामने आएगा। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए VK news के साथ। नमस्कार।
ये है dream media network और आप देख रहे हैं देश का पहला 24/7 digital news channel VK News, राष्ट्र के नाम।